हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में Lalit Narayan Mithila University BCom part two Indian economy subsidiary के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहें। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था किस चीज़ पर आधारित है? मिश्रित अर्थव्यवस्था पर। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की प्रति व्यक्ति वार्षिक आय न्यूनतम आंकी गई है? प्रति व्यक्ति वार्षिक आय न्यूनतम किस राज्य की आंकी गई है? उड़ीसा की। भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है। भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है भारत सरकार के वित्त मंत्रालय द्वारा। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति थी। कौन सी रणनीति उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक नीति में अपनाई गई थी? उदारीकरण भी अपनाई गई थी, वैश्वीकरण भी, निजीकरण भी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें सभी। भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि एवं उससे संबंधित प्रक्षेत्र का अंश है पंद्रह प्रतिशत है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, पंद्रह प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, भारत की राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान कितना है, लगभग में कितना है? तो दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार उन्नीस से बीस के अनुसार कृषि का योगदान सत्रह पॉइंट आठ प्रतिशत था, लेकिन अभी दो हज़ार बीस से इक्कीस के अनुसार उन्नीस पॉइंट उन्नीस पॉइंट नौ प्रतिशत है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, लगभग बीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है? विकास का भारतीय मॉडल व्यक्ति और राज्य दोनों की सुरक्षा करता है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, व्यक्ति और राज्य दोनों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक नकद फसल नहीं है? नकद फसल नहीं है, इनमें से कौन सा है? चार ऑप्शन है। तो ये तंबाकू, रबर, कपास, ये नकद फसल है, लेकिन सोयाबीन जो है ये नकद फसल नहीं है। तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, सोयाबीन। अगला क्वेश्चन, विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगर आपसे पूछे भारत में, तो भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ ईस्वी में हुई थी और हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। हरित क्रांति का सबसे ज़्यादा प्रभाव गेहूं पर पड़ा था।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन कृषि वित्त का प्रमुख सिद्धांत है? कृषि वित्त का प्रमुख सिद्धांत कौन सा है? तो ये उद्देश्य भी है, व्यक्ति भी है, उत्पादकता नियोजन भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें सभी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दीर्घकालीन कृषि ऋण प्रदान किया जाता है। दीर्घकालीन कृषि ऋण किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? भूमि विकास बैंक के द्वारा प्रदान किया जाता है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, भूमि विकास बैंक द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल के वर्षों में भारत में कृषि वित्त का सबसे बड़ा स्रोत निम्नांकित में से कौन सा एक है? तो सबसे बड़ा स्रोत वाणिज्यिक बैंक है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, वाणिज्यिक बैंक। अगला क्वेश्चन, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। गेहूं के समर्थन मूल्य की अनुशंसा कौन करता है? गेहूं के समर्थन मूल्य की अनुशंसा कौन करता है? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग करता है। भारत की काली मिट्टी उत्पादन के लिए बहुत उपयुक्त है। भारत की काली मिट्टी जो है किस चीज़ के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है? कपास की खेती के लिए। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, कपास की फसल के लिए। Next question, planning and the poor पुस्तक के लेखक कौन है? तो प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक बी एस मिन्हास है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, बी एस मिन्हास। भारत में किस योजना अवधि में प्रति व्यक्ति वृद्धि दर अधिकतम रही है? भारत में किस योजना अवधि में प्रति व्यक्ति वृद्धि दर अधिकतम रही है? ये ग्यारहवीं योजना में। ऑप्शन ए हो जाएगा, ग्यारहवीं योजना। अगला क्वेश्चन, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य था। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य गरीबी हटाओ था। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, गरीबी हटाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारत में योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को हुई थी। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, 1950 को न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन हुआ था। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 को। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, 1 जनवरी 2015 को। योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री होता है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, भारत का प्रधानमंत्री। दोस्तों अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, भारत में अनवरत योजना किस वर्ष में कार्यशील रही? तो भारत में अनवरत योजना 1978 से उनासी ईस्वी में कार्यशील रही। ऑप्शन बी हो जाएगा 1978 से उनासी में।
अगला क्वेश्चन, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, महालनोबिस मॉडल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्योगों के विकास तथा औद्योगिकरण की रणनीति किस योजना का अंग थी? उद्योगों के विकास तथा औद्योगिकरण की रणनीति द्वितीय योजना की अंग थी। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उत्तर उद्योग है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उत्तर उद्योग कौन सा है? हथकरघा उद्योग। ऑप्शन सी हो जाएगा सही उत्तर, हथकरघा उद्योग। अगला क्वेश्चन, किस उद्योग को आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे मूलभूत माना जाता है? किस उद्योग को आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे मूलभूत माना जाता है? लोहा व इस्पात को आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे मूलभूत माना जाता है, लोहा व इस्पात को। अगला क्वेश्चन, भारत के किस उद्योग में अधिकतम श्रमिक लगे हुए हैं? भारत के कपड़ा उद्योग में अधिकतम श्रमिक लगे हुए हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, कपड़ा उद्योग में। अगला क्वेश्चन, भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन में है बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। तो भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन डी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, चीनी को नियंत्रण मूल्य मुक्त करने के लिए बनी समिति के अध्यक्ष थे। चीनी को नियंत्रण मुक्त करने के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? सी रंगराजन। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, सी रंगराजन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम उद्योग जिसका विकास हुआ वह कौन सा उद्योग था? तो भारत में प्रथम उद्योग कुटीर उद्योग। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, कुटीर उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आबिद हुसैन समिति का संबंध था। आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे था? तो लघु एवं मध्यम उद्योग से। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, लघु एवं मध्यम उद्योग से। मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो है। मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो शेर है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, शेर। अगला क्वेश्चन, मिश्रित अर्थव्यवस्था में पाया जाता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या पाया जाता है? तो निजी क्षेत्र भी पाया जाता है, सार्वजनिक क्षेत्र भी, सहकारी क्षेत्र भी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें सभी। कृषि क्रियाएं किस क्षेत्र से संबंधित है? कृषि क्रियाएं किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है। पहला ऑप्शन हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र से।
भारतीय कृषि की उत्पादकता है, भारतीय कृषि की उत्पादकता कैसी है? तीव्र है, निम्न है, ह्रास है या फिर अस्थिर है? तो भारतीय कृषि की उत्पादकता जो है वो निम्न है, ऑप्शन बी हो जाएगा निम्न। अगला क्वेश्चन, भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के लिए कौन सा तत्व उत्तरदायी है? भारतीय कृषि के पिछड़ेपन के लिए कौन सा तत्व है जो उत्तरदायी है? तो तकनीकी तत्व, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, तकनीकी तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अत्यधिक निर्भर है। भारतीय कृषि सबसे ज़्यादा किस चीज़ पर निर्भर है? ऑप्शन में है मानसून पर, सिंचाई पर, प्रकृति पर या फिर पूंजी पर। तो भारतीय कृषि सबसे ज़्यादा मानसून पर निर्भर है, ऑप्शन ए हो जाएगा मानसून पर। हरित क्रांति से किस खाद्यान्न फसल की उत्पादकता में वृद्धि हुई? हरित क्रांति से गेहूं पर वृद्धि हुई, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। और भारत में हरित क्रांति की शुरुआत 1966 से सड़सठ ईस्वी में हुई और भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। नीली क्रांति का संबंध है, नीली क्रांति का संबंध किस चीज़ से है? तो मछली से, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, मछली से। भारतीय कृषि की निम्न उत्पादकता के संस्थागत कारण हैं। भारतीय कृषि की निम्न उत्पादकता के संस्थागत कारण जो है वो कौन सा है? तो जनसंख्या का दबाव, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, जनसंख्या का दबाव। दोस्तों आज के वीडियो में 40 क्वेश्चन रहने देता हूं, ऐसे ही 2 से 3 वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। एग्जाम में वही से क्वेश्चन रहेगा। मिथिला यूनिवर्सिटी ज़्यादा बाहर से क्वेश्चन नहीं पूछता है। अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।